प्रेतों के खेल से काप उठी मेरी रूह ये घटना आज से बारा साल पहले की है उन दिनों में बिहार के एक छोटे से गाउं हसनपुर के हस्पताल में कारेरत था एक रात हस्पताल में ज्यादा मरीजों की वज़े से रात के बारा बज गए थे उस रात तेज बारिश हो रही थी मैं भीकते भीकते अपने घर पहुँचा कपड़े गिले हो जाने की वज़े से मैं अपने कपड़े बदल ही रहा था कि अचानक दरवाजा खटखटाने की आवाज आई मैंने सोचा इतनी रात को कौन आया होगा सुनसान रास्ते से होते हुए वो लड़की मुझे पांच साथ किलोमेटर दूर तक किसी गाउं में ले गई मैंने सोचा कि लड़की इतनी रात को मेरे यहां कैसे पहुँची लेकिन मैंने इन बातों की तरफ ध्यान ना देते हुए एक मकान में पहुँची और वहां उसकी मा बिमार पलंग पर लेटी थी मैंने उसकी नबज देखी और इंजेक्शन दे दिया और कुछ दवाई लिख दी उस लड़की ने मुझे को बाहर मेरी जीब तक मुझे को छोड़ दिया फिर मैं घर पर आ गया अगली सुबह मैं जब अस्पताल के लिए जाने लगा तो सोचा की रात वाले मरीज से मिलता जाऊं थोड़ा सा चक्कर ही पड़ेगा रास्ते में जाने को ये सोचकर मैं वहां गाउं में पहुचा मैं रात को जिस मकान में गया था उस जगा पर मुझे कोई नहीं दिखा मुझे उस जगा पर खंडर नजर आ रहा था तो मैं गाउं के लोगों से पूछने लगा कि यहां एक घर और परिवार रहता है तो लोगों ने हरानी से देखते हुए कहा कि यहां ऐसा कोई घर नहीं है यह सुनकर मेरे रॉंक्टे खड़े होगे मैं सोचने लगा कि रात को जो मेरे साथ हुआ वो क्या था वहां के लोगों ने बताया यह प्रेत लीला है जो हर साल किसी एक इनसान के साथ होती है यह तो गनीमत है कि आप जिन्दा बच गे वरना वो आत्मा आपको जिन्दा नहीं छोड़ती मैं हाला कि भूत प्रेत में ज्यादा विश्वास नहीं करता था मैं जब गाउवालों के साथ उस खंडर में पहुँचा दो उस खंडर के बाहर मेरी जीब के पहिये के निशान थे और वो इंजक्शन और दवा भी वहीं पड़ी थी मैंने बिना लोगों से और बाती किये फिर से घर लोटाया और घर वालों को सारी बात बताई उसके कुछ दिन बाद मेरा तबादला दूसरे गाउव में हो गया लेकिन उस रात की घटना के बारे में सोचकर आज भी मेरी रूप काप जाती है तो यह थी हमारी आज की कहानी आशा करते कहानी आपको पसंद आई होगी कहानी कैसी लगी अपनी रहा कमेंट करके ज़रूर बताएं साथी वीडियो को लाइक कर दे और दोस्तों तक शेर कर दे चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करना न भूले साथी बेल आइकन को प्रेस करके ओल पर सट कर दे ताकि ऐसी धेर सारी रोचकानिया पहुंचती रहे आप तक सबसे पहले मिलते फिर अगली वीडियो में